हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लाई हूँ मटर की नई recipe, एकदम नई recipe है जो कि बनाना भी बहुत आसान है और टेस्टी भी इतनी बढ़िया हैगी कि आप हर बार मतलब यही इस तरीके की मटर की सब्ज़ी बनाना पसंद करेंगे। और बहुत कम से कम मटर में मतलब बहुत अच्छी सब्ज़ी बन जाती है और हमारा कम मटर में काम हो जाता है। तो हम हरी मटर हमने ली है, हरी मटर ली हमने एक कप, उसको धो ली है, छील छील के दाने निकाल लिए और धो लिए हैं हमने। और थोड़ी सी धनिया भी डाल दी है हमने, डंठल वगैरह सब डाल दिए इसमें काट के। और एक आलू छोटा सा डाला है हमने, छील कच्चा आलू छिलके निकाल कर और का टुकड़े कर लिए हैं। तो अगर आपके पास आलू हो तो, अगर आलू नहीं हो तो भी कोई बात नहीं, भी आप मट, मटर की भी बना सकते हैं, तो बगैर आलू के भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं उसमें। और एक हरी मिर्ची डाली है हमने। चलिए आगे बढ़ते हैं। और अब हम पेस्ट बना लेंगे, हमें पानी नहीं डालना है, अच्छे से हम पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए पेस्ट बना लिया हमने, बगैर पानी के बनाया है पेस्ट। और अब हम ने बेसन लिया है, आधा कप मटर लिए हैं तो एक कप बेसन लिया है हमने। तो ये मटर मटर का पेस्ट हम इसमें डाल देंगे बेसन में और थोड़ा सा नमक डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे हम मटर और बेसन को। सब मिक्स अच्छे से हो गया है। ये देखिए इस तरीके से बगैर पानी के ही करा है, पानी भी डालने की ज़रूरत नहीं, ना पीसने में ना पेस्ट कर पीसने में भी पानी नहीं डाला है और बेटर बनाने में भी पानी नहीं डाला है। और अब हमने तेल गरम कर लिया है, आंच एकदम धीमी रखेंगे हम और एक एक कर कर हम इसमें डालेंगे। और ये देखिए इस तरीके से, और ध्यान रखें कि हम ज़्यादा नहीं सेकेंगे, ज़्यादा नहीं मतलब उसे करेंगे हम, हमें इस तरीके से ही हम तलेंगे इसे। कम तेल में करा है हमने फ्राई और बिल्कुल हम कच्चा पक्का ही हमें रखना है। हम ज़्यादा इसे जिस तरीके से हम पकौड़े बनाते हैं उस तरीके से नहीं करना है, हमें क्रिस्पी नहीं करना है और ना ही ब्राउन करना है। तो बस इस तरीके से ही रखना है कि बस थोड़ा सा हम इस तरीके से, और अब निकाल लेंगे हम।
ये देखिए तो हमने है ना ज़्यादा नहीं पकाया है इनको और थोड़ा ही मतलब इसे फ्राई करा है हमने तेल में और बस इस तरीके से आप करिएगा। आप देख रहे हैं ना video में इसी तरीके से करिएगा। अगर आप ज़्यादा कर लेंगे ना तो फिर वो क्या होगा कि कड़क हो जाएँगे। तो वो पकोड़े जैसे नहीं करना है हमें, है ना, ध्यान रखिए। इसे साइड में अब रख देते हैं और अब देखते हैं अब हम नई नेक्स्ट स्टेप। तो ये देखिए हमने इसमें टमाटर का पेस्ट बनाया है हमने। तो एक लाल टमाटर हमने धोकर काट कर और इसमें जार में लिया है और लहसुन भी, लहसुन की एक दो कली ली है हमने। आप ज़्यादा लहसुन प्याज, आप ज़्यादा अदरक लहसुन खाते हैं तो आप, आपके हिसाब से डाल सकते हैं। और आप काली मिर्ची भी डाल सकते हैं। आप जिस तरीके से आप ज़्यादा तीखा कम ज़्यादा खाना पसंद करते हैं उस तरीके से आप ले सकते हैं मिर्ची भी। मैंने मिर्ची ली है, एक चम्मच मिर्ची ली है लाल पिसी हुई, नमक स्वाद अनुसार एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है, थोड़ी सी हल्दी ली है। और अगर आप गरम मसाला खाते गरम मसाला भी ले सकते हैं। तो चलिए ये सब इसमें जार में डाल देंगे, टमाटर और लहसुन वाले पेस्ट में डाल देंगे। और अब एक प्याज हमने काटा बारीक, उसको हम ये जो हमने फ्राई करे थे ना वो पे, पेस्ट का हमने जो बनाया था फिर तो उसको हम अगर ज़्यादा तेल आपका हो हो तो आप थोड़ा सा निकाल सकते तेल, और अगर कम हो तो फिर आप उस हिसाब से आप देखिएगा तेल आपके हिसाब से। इसमें फ्राई करेंगे प्याज धीमी आंच पर। ये देखिए प्याज फ्राई हो गए हैं। अब जो हमने मसाला बनाया था पेस्ट के साथ वो भी इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा जार धोकर पानी डाल रहे हैं हम इसमें, मसाला भुनेंगे। धीमी आंच पर भुनना है। ये देखिए कितना बढ़िया सा मसाला भुना गया है, अच्छा सा कलर आ गया है। तो अब हम इसमें पानी डाल देंगे ग्रेवी के लिए। ग्रेवी हम ज़्यादा नहीं करेंगे, हम कम ही ग्रेवी करेंगे। आपके हिसाब से आप ग्रेवी कर सकते हैं। और अब ये पानी भी उबल गया है, अब इसमें ये डाल देंगे हमारे फ्राई करे हुए। ये देखिए इस तरीके से और अच्छे से चला देंगे। ये देखिए है ना, हो गए हमारे बहुत बढ़िया से। और अब इसमें भी क्योंकि हमने उसमें कम करा था, अब इसमें भी हम हमारे हो गए तो पूरी तरह से पक गए हैं अच्छे से, क्योंकि हमने इसमें भी उबाला ना सब्जी के साथ भी, तो इसलिए पक गए बढ़िया से वो। तो अब ये सब्जी हमारी खाने के लिए तैयार हो गई है। तो आप खाइए पूरी से, पराठे से, आप जिससे भी खाना पसंद, खाना चाहते खा सकते हैं। ये देखिए, है ना, कितनी बढ़िया सी हमारी सब्जी बन गई है। तो आप <clears throat> ये मेरी मटर की नए तरीके की रेसिपी तो प्लीज़ ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली बार फिर मिलते हैं एक ऐसी ही नई वीडियो के साथ। Bye bye.